नमस्कार, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं ASHISH commerce classes. मेरे प्रिय साथियों, हम लोग अपने वीडियोस में बात कर रहे थे marketing प्रैक्टिसेस इन इंडिया की, यानी भारत में विपणन व्यवहार की। हम लोग आज के वीडियो में समझेंगे कि प्रत्यक्ष विपणन यानी Direct Marketing क्या होता है। इसमें हम लोग इसके अर्थ और फॉर्म्स क्या हो सकते हैं, यानी कौन कौन से रूप हो सकते हैं प्रत्यक्ष विपणन के, इसको समझेंगे और इसकी विशेषताओं को भी समझेंगे यहाँ पर बढ़िया तरीके से। यदि आपके पास कोई प्रश्न होता है तो आप लोग अपने सारे के सारे प्रश्नों को बता सकते हैं, आपके सभी प्रश्नों का आंसर हम लोग जरूर करेंगे। जब बात करते हैं इसके अर्थ की, तो कहा गया है कि प्रत्यक्ष विपणन से तात्पर्य ऐसी विपणन प्रक्रिया से है जिसमें क्रेता और विक्रेता में प्रत्यक्ष संपर्क हो। यहाँ पर कहा गया है कि जब कभी भी हम लोग Direct Marketing यानी प्रत्यक्ष विपणन की बात करेंगे तो यह एक ऐसी प्रक्रिया है जहाँ पर जो भी रेस्पेक्टिव क्रेता हैं और विक्रेता हैं, जो किसी वस्तु को और किसी सर्विस को खरीद रहा है, बेच रहा है, यहाँ पर इन दोनों के बीच में प्रत्यक्ष संपर्क होता है। अब यहाँ पर जब आप लोग समझेंगे प्रत्यक्ष संपर्क की, तो बीच में इंटरमीडिएरीज नहीं होते हैं, दोनों के बीच सीधा संप्रेषण होता है। संप्रेषण का मतलब होता है कम्युनिकेशन यानी वार्तालाप। दोनों के बीच में सीधा वार्तालाप होता है, यानी कस्टमर अपने जो भी उसका सेलर है उससे बात कर लेता है और सेलर भी कस्टमर से बात कर लेता है डायरेक्टली। इसके अंतर्गत क्रेता और विक्रेता के मध्य किसी भी प्रकार के मध्यस्थ का कोई काम नहीं होता। क्लियर है? क्योंकि इस प्रक्रिया में वस्तुएं एवं सेवाएं सीधी तौर पर विक्रेता के द्वारा क्रेता तक पहुंचाई जाती हैं। तो यह पूरा अर्थ हो जाता है प्रत्यक्ष विपणन का। यहाँ पे आप सभी को मीनिंग समझ में आ चुका होगा। हम बात करते हैं प्रत्यक्ष विपणन के रूपों के बारे में, यानी प्रत्यक्ष विपणन के रूप यानी फॉर्म्स ऑफ Direct Marketing. अगर Direct Marketing की बात की जाए तो कौन कौन से तरीके हो सकते हैं, किन किन तरीकों के माध्यम से किन किन रूपों में Direct Marketing किया जा सकता है। इसमें पहला है प्रत्यक्ष डाक पत्र भेजना यानी डायरेक्ट मेल पोस्टिंग लेटर्स। डाक पत्र भेजकर भी marketing हो जाती है, लोगों को गुड्स भेज दिए जाते हैं और उसके साथ साथ ही ऑर्डर भी रिसीव कर लिया जाता है। आजकल तो ईमेल आईडी का ज़माना है, तो ईमेल पे भी क्या किया जाता है, ऑर्डर कर दिया जाता है। और आप लोग देखते होंगे कि बहुत सारी वस्तुएं आप सभी के पास, अगर आप लोग कोई बुक्स ऑर्डर करते हैं या फिर कुछ और मटेरियल ऑर्डर करते हैं तो आप सभी के पास डाक से आ जाता है, यानी पोस्ट ऑफिस से आता है।
दूसरा है मूल्य सूची विपणन यानी कैटलॉग marketing. तो यहाँ पर कैटलॉग marketing भी एक तरीके से एक रूप हो सकता है। तीसरा है टेलीफोन द्वारा विपणन यानी टेली marketing. टेलीफोन के द्वारा यानी मोबाइल फ़ोन के द्वारा भी marketing हो जाती है, ऑर्डर किए जाते हैं और ऑर्डर भेजे जाते हैं। चौथा है प्रत्यक्ष प्रक्रिया विपणन यानी डायरेक्ट रेस्पॉन्स marketing. तो यहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से भी लोग मिल कर के marketing कर लेते हैं और वस्तुओं सेवाओं की खरीद और बिक्री हो जाती है। पांचवा और अंतिम है इंटरनेट या ऑनलाइन विपणन यानी इंटरनेट और ऑनलाइन marketing. जो इंटरनेट marketing है, ऑनलाइन marketing है, इंटरनेट के थ्रू यह हमारे आज के समय में बहुत ही पॉपुलर है और इसी के द्वारा आप लोग देखते होंगे तमाम तरह की वेबसाइट्स हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो। तो ये सारे के सारे वेबसाइट्स सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं और इंटरनेट माध्यम से खरीदी जाती हैं और बेची जाती हैं। तो क्लियरली आप लोग समझेंगे कि जहाँ पर इंटरनेट का प्रयोग करके वस्तुएं खरीदी और बेची जा रही हैं और क्रेता और विक्रेता के बीच संपर्क स्थापित किया जा रहा है, वह क्या है? इंटरनेट marketing है या फिर ऑनलाइन marketing है। अब बात करते हैं इसकी विशेषताओं की। इसमें हमारे पास कुछ पांच विशेषताएं हैं। पहला है लक्षित विपणन या लक्षित पहुंच यानी टारगेट marketing और टारगेटेड आउटरीच। इसमें होता क्या है कि जो भी सेलर है जिस तरीके के कस्टमर को टारगेट करता है उनके पास पहुंच पाता है। यानी कोई भी ऐसा सेलर है जिसके पास कुछ वस्तुएं महंगी हैं तो निश्चय ही जो ऐसे कस्टमर हैं जो महंगी वस्तुएं खरीदना पसंद करते हैं तो उन्हें वह टारगेट कर पाता है Direct Marketing के थ्रू। दूसरा है क्रेता एवं विक्रेता के बीच स्वस्थ संबंध यानी healthy relationship between buyer and sellers. जो भी बायर और सेलर्स होते हैं दोनों के बीच में हेल्दी रिलेशनशिप यानी संबंध हो पाता है, वे एक दूसरे से संपर्क स्थापित कर पाते हैं। तो बीच में अगर इंटरमीडिएरीज नहीं हैं तो कोई भी ब्लॉकेज नहीं पाया जाता है। वे स्पष्ट रूप से जो क्रेता है वह क्या करेगा, अपनी समस्याओं को बताएगा और उस प्रकार से गुड्स का डिमांड करेगा या फिर सर्विस का डिमांड करेगा। तो यहाँ से जो भी विक्रेता है वह क्या करेगा, उसी प्रकार से गुड्स और सर्विस को डिलीवर कर पाता है बढ़िया तरीके से। तो यहाँ पर संबंध भी बढ़िया बन जाता है। प्रत्यक्ष प्रतिक्रिया यानी डायरेक्ट रिस्पॉन्स, जो अगर क्रेता ने कोई भी गुड्स खरीदा उसमें कोई डिफेक्ट होता है या फिर कोई भी दिक्कत आती है तो क्रेता सही तरीके से डायरेक्ट रिस्पॉन्स कर पाता है यहाँ पे प्रत्यक्ष marketing में यानी प्रत्यक्ष विपणन में। चौथा है वैयक्तिकरण यानी पर्सनलाइजेशन, यहाँ पे पर्सनलाइजेशन भी होता है। और पांचवा है किफ़ायती यानी कॉस्ट इफेक्टिव, इसमें तमाम तरह की और बाधाएं नहीं होती हैं। जैसे अगर कोई व्यक्ति कहीं जाता है सामान खरीदने के लिए किसी मॉल में तो वहाँ जाने के लिए उसके बहुत सारे खर्चे हो जाते हैं।
तो यहाँ पर अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति को कोई उत्तर प्रदेश में वह दिल्ली जाकर कुछ खरीदना चाहता है तो उसे वहाँ जाकर के उसको उतना भाड़ा लगाना पड़ेगा ठहरने का, तो ये सारे के सारे खर्चे बच जाते हैं ना। ऑनलाइन हम लोग ऑर्डर कर देते हैं आज के ज़माने में, बेंगलोर से, कलकत्ता से, दिल्ली से, हरियाणा से, इन सारे के सारी जगहों से वस्तुएं हमारे पास चली जाती हैं। मेरे प्रिय साथियों, इस वीडियो में हमने समझा कि प्रत्यक्ष विपणन क्या होता है, यानी Direct Marketing किसे कहते हैं। यदि आपके पास कोई प्रश्न है तो आप लोग निश्चय ही अपने सारे के सारे प्रश्नों को बता सकते हैं, आपके सभी प्रश्नों का आंसर लोग जरूर देंगे। हम लोग फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।